नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel information with PK पर। मैं हूं पिंकू कुमार प्रजापति और आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन विद PK। सो सभी सहारा निवेशकों के लिए काफ़ी बड़ी जो अपडेट हम लेकर के आए हुए हैं, जैसा कि आप लोग ऑन थंबनेल देखकर ही समझ गए होंगे कि आज का जो वीडियो है वो आखिर किस टॉपिक पर रहने वाला है, क्योंकि आप लोगों का जो भुगतान है सहारा इंडिया के अंदर जितने भी लोगों का पैसा फंसा हुआ है, छोटे निवेशक हों चाहे बड़े निवेशक हों, तो उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट की ओर से क्या आर्डर आया हुआ है इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। और जो साथ ही साथ जो पाँच सौ पाँच हज़ार करोड़ सॉरी जो पाँच हज़ार करोड़ का भुगतान होना था उस पर क्या होगा उसकी हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। अगर आपका भी पैसा सहारा इंडिया के अंदर फंसा हुआ है, आपका पैसा अभी तक नहीं मिला हुआ है और आपने सहारा रिफंड पोर्टल पर आवेदन किया है, आपका पैसा नहीं मिला है, तो इस वीडियो में हम चर्चा यही करने वाले हैं। जो सुप्रीम कोर्ट की ओर से ऑर्डर आया हुआ है हम लोगों के भुगतान से रिलेटेड है, आखिर भुगतान होगा या नहीं होगा, हम लोगों का जो पैसा है वो मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, उस पर हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि कृपया चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर एक बार सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे इस प्रकार की आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सर्वप्रथम आपके पास पहुंच सके और मैं सहारा से रिलेटेड पल पल की खबर आने वाली हर एक वीडियो के माध्यम से आप सभी को प्रोवाइड करता रहूँगा। तो आपका बिना समय वेस्ट करते हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बात करें सुप्रीम कोर्ट की, तो हम लोगों के भुगतान के ऊपर उस पर जो है कोई भी ऐसी चर्चा नहीं की जा रही। हम लोगों के भुगतान के बारे में क्लियर डेट नहीं बता रहे हैं, न कोई क्लियर पैसे के बारे में बता रहे हैं। सब तो सब फंडा अटका हुआ है सरकार पे, क्योंकि हम लोगों का जो पैसा है, आप लोग जानते होंगे कि सहारा रिफंड पोर्टल अमित शाह के द्वारा लॉन्च किया गया था, तो उन्हीं के अंडर में ये जो पैसा हम लोगों का फंसा हुआ है, अगर सरकार चाह जाए तो हम लोगों का पैसा जो है एक महीने के अंदर मिल जाएगा, क्योंकि सरकार में काफ़ी जो है ताकत होती है। सरकार जो है, सरकार पर ही सब कुछ निर्भर होता है, ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट भी है, वो सुप्रीम कोर्ट केवल न्याय के लिए है, तो न्याय तो करेगा ही, लेकिन भुगतान के बारे में उसका जो आर्डर आया हुआ है वो हमें विफल लग रहा है। तो दोस्तों जो भुगतान है वो सरकार के अंडर में है, सरकार चाह जाए तो हम लोगों का भुगतान एक महीने के अंदर हो जाएगा।
तो अब बात करें भुगतान हम लोगों का मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा तो ये बहुत ही जोखिम प्रक्रिया लग रही है, क्योंकि आप लोग भी जानते होंगे कि ये जो प्रक्रिया है काफ़ी दिनों से चल रही है, लेकिन हम लोगों का भुगतान नहीं हो पा रहा है। काफ़ी दिनों से निवेशकगण परेशान हैं, लगातार अपने सुझाव दे रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, लेटर दे रहे हैं सरकार को, सुप्रीम कोर्ट को और ऑफिसों में जा रहे हैं, लेकिन कहीं कुछ सुनवाई नहीं हो रही है। तो भुगतान अब आप लोग जानते भी होंगे, इधर उनतीस दिसंबर की डेट भी नज़दीक आ रही है, आज 18 दिसंबर हो गया है। अब देखो, हो सकता है हम लोगों का भुगतान क्लियर तो नहीं हो पाएगा, संपूर्ण नहीं भुगतान हो पाएगा हो पाएगा तो थोड़ा हो पाएगा, क्योंकि इस पर कोई अहम चर्चा ही नहीं की जा रही है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी कोई बड़ा आर्डर नहीं आया हुआ है। आर्डर हमें तो विफल लग रहा है, क्योंकि अच्छा आर्डर नहीं है। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में हम लेकर के आए हुए थे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।